तो भारत और पाकिस्तान के खास मेहमान जुड़ेंगे और कई लोग कह रहे हैं कि भारत में खुशी होगी। हम ये बता दें, मेरे तमाम पैनलिस्ट साथी जो जुड़ेंगे उनको भी मैं बता दूं पाकिस्तान में कि भारत में आपको लेकर चिंता है, क्योंकि हम दोस्त दोस्त तो बदल सकते हैं, पड़ोसी नहीं बदल सकते। मेजर जनरल रिटायर्ड के के सिन्हा रक्षा विशेषज्ञ मेरे साथ भारत से जुड़े हैं। आरती टुक्कू वरिष्ठ पत्रकार मेरे साथ जुड़ी हुई हैं। भारत से तैमूर बंदे साहब हैं, पत्रकार हैं पाकिस्तान के, वो जुड़े हुए हैं। तैयब खान साहब समर्थक हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी इमरान खान की पार्टी के, वो मेरे साथ हैं। उज़्मा कारदा कारदार जी हैं जो कि एक पत्रकार हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं पाकिस्तान की, वो मेरे साथ हैं। तैयब और सुशील पंडित जी जो कि एक पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, कश्मीरी पंडित हैं, वो भी मेरे साथ जुड़े हुए हैं। पाकिस्तान के मामलों में बड़ी बेबाक राय रखते हैं। शुरुआत मैं सबसे पहले आज पाकिस्तान से ही करना चाहूँगा। भाई तैमूर बंदे, तैयब खान साहब, अब आगे क्या होगा बताइए? फिर से गिरफ्तारी की तैयारी हो रही है। वो कहते हैं ना हमारे कहावत है, बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी। तो सत्रह मई तक आपको जमानत मिल गई है, उसके बाद तो ये होना ही है।
जी, मेरी आवाज़ आपको आ रही है? मैं यही कह रहा हूँ कि इमरान खान साहब को जो सत्रह मई तक जो जमानत मिली है, ये आइन की फतह है, ये जमहूरियत की फतह है। और ये जो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इस वक्त अपोजिशन को दीवार के साथ जो लगाना चाहती है, ये बहुत ही इंतहाई घटिया जो हरकतें हैं ये जो कर रहे हैं, इंतहाई गलत है। और अदलिया के खिलाफ जिस तरह की मुहिम ये लोग चला रहे हैं, ये नहीं चाहते कि मुल्क में जो है साफ और शफाफ इलेक्शन हो, मुल्क जो है वो साफ और शफाफ तरीके से जो है वो आगे बढ़े। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में इस तरह की वायलेशन, सहाफ़ियों की गिरफ्तारियाँ, फिर पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन करना, ये इंतहाई किसी भी जमहूरी माशरे में जो है वो काबिल मजम्मत है। और इमरान खान साहब ने जो है वो बारहा कहा है कि हम जो है वो इलेक्शन चाहते हैं और अदलिया ने इसमें बहुत अहम रोल अदा किया है। मैं खुद जो है पी एम ऑफिस को कवर भी करता रहा हूँ, बतौर जर्नलिस्ट भी करता रहा हूँ। आज भी मैंने हम कर रहे थे, दो तीन दिन से हम कर रहे थे। हमने देखा कि हुकूमत जो है वो मुज़ाकरात की तरफ नहीं आना चाहती। जब पहले भी मुज़ाकरात में इमरान खान साहब मुज़ाकरात हो रहे थे तो उस टाइम पर इजलाई साहब के घर में जिस तरह हमला किया गया, जिस तरीके से रियासती जबर किया गया, जुल्म और बर्बरियत की गई, ख़वातीन की इज्जतों को जो चादर चारदीवारी का जो तकद्दुस पामाल किया गया, ये तो देखिए ह्यूमन राइट्स जो ह्यूमन राइट्स हैं उनकी भी वायलेशन है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में भी हमने देखा कि पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन इतनी नहीं हुई थी जो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन इस पाकिस्तान की हिस्ट्री में इतनी ज़्यादा पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन नहीं हुई। इमरान खान को दीवार से लोग क्यों लगाना चाहते हैं? अभी भी राना सनाउल्लाह साहब फरमा रहे हैं कि सत्रह मई के बाद इमरान खान साहब को हम फिर जो है वो गिरफ्तार करेंगे। ये इंतहाई जो है घिनौनी साजिश है। और इस तरह इमरान खान साहब के साथ इस वक्त पीपल है, तमाम अवाम जो है वो इमरान खान साहब के साथ हैं। जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कारकुनान हैं वो भी इस वक्त इमरान खान साहब को सपोर्ट करें। वो इस वजह से सपोर्ट करें कि उनको पता है कि इस इस मौजूदा हुकूमत ने, मौजूदा पी डी एम के टोले ने जो है वो महंगाई इतनी ज़्यादा कर दी है कि लोग इनसे तंग आए हुए और लोग चाहते हैं कि इलेक्शन हो। मैं आपको यहाँ खबर भी देता चलूँ कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने खैबर पख्तूनख्वा इलेक्शन के हवाले से भी पंद्रह मई को जो है वो समाअत मुकर्रर कर दी है और तीन रुकनी बेंच जो है वो इस पर जो है वो समाअत करेगा। और इंशाअल्लाह ये मुल्क जो इलेक्शन की तरफ जा रहा है, जो आपने यहाँ शुरू में बात की कि इमरजेंसी वगैरह लगेगी, तो कोई इंशाल्लाह अवाम यहाँ इमरजेंसी वगैरह नहीं नाफिज होगी और इंशाल्लाह यहाँ जमहूरी जमहूरी तरीके से जो है मामलात आगे बढ़ेंगे। और ये बात रियासत भी समझ चुकी है कि जमहूरियत में ही सबकी बेहतरी और जमहूरी तरीके से ही मुल्क आगे बढ़ेगा इंशाल्लाह।
ठीक है, आप कह रहे हैं जमहूरियत के साथ आगे बढ़ेंगे, लेकिन क्या ऐसा दिखाई देता है? ऐसा दिखाई देता है? मैं इस पर सीधे तैमूर साहब के पास चलूंगा। तैमूर साहब, क्या होगा आगे, समझाइए मुझे, बताइए।
जी आ, मेरा नाम एक्चुअली तैमूर बांडे है, तैमूर बंदे नहीं, कश्मीरी नाम है शायद।
तैमूर बांदे साहब, ठीक कर दीजिए भाई स्पेलिंग।
बिफोर I begin, एक तो मैं uh, थोड़ा सा अफसोस करना चाहूँगा कि मणिपुर में साठ से ज़्यादा हत्याएं हुई हैं, बहुत राइटिंग हुई है, तो हमें बहुत अफसोस है पाकिस्तान में कि इस तरह से वहाँ पे हुआ है। सो I hope वहाँ पे अब अमन दोबारा आ गए और पीस दोबारा हो। साउथ एशिया में कहीं पे भी वायलेंस हो uh, उस पर तकलीफ़ होती है, दुनिया में कहीं पे भी वायलेंस हो उसको कंडेम करना चाहिए और rioting is never the solution. So इसलिए I feel violence in any form should be condemned, चाहे वो हिंदुस्तान हो या पाकिस्तान हो या कहीं पे भी हो। uh, जहाँ तक फ्यूचर का ताल्लुक है, थोड़ी अनसर्टेनिटी ज़रूर है यहाँ पे इस वक्त, because judiciary खड़ी है, दूसरी तरफ इस्टेब्लिशमेंट खड़ी है, एक तरफ गवर्नमेंट है, एक तरफ ऑपोजिशन है, तो एक काफ़ी सॉर्ट ऑफ एक बीच में दीवार आ गई है। इस तरह की सिचुएशन हमने पहले कभी नहीं देखी। ऑफ कोर्स हमने मार्शल लॉ डिक्टेटर्स देखे हैं और उसमें वर्स पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हुई। ये तो कुछ भी नहीं है जो I think Pakistan Peoples Party ने देखा है, बेनज़ीर भुट्टो ने देखा है, ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को हैंग कर दिया था, तो उसके तो हम करीब भी नहीं है इस वक्त। बट येस, ये कोई अच्छी सिचुएशन नहीं है। uh, जहाँ तक फ्यूचर का ताल्लुक है, I think current जो चीफ जस्टिस साहब हैं, uh, उनका जो एक सिलेक्टेड पैनल सिलेक्टेड डिसीजंस कर रहा है, जो खान साहब के साथ एक लाडलापन किया हुआ है, अनफॉर्चुनेटली इसने एक ट्रिगर पॉइंट बन गया है ये। और चीफ जस्टिस साहब का टेन्योर सितंबर फिफ्टीन तक है, उसके बाद एक नए चीफ जस्टिस आएंगे, तो उम्मीद तो यही है कि शायद तभी जाके सिचुएशन बेहतर हो। इलेक्शंस भी तभी होने चाहिए जब एक अनबायस्ड जुडिशल सिस्टम हमारे सामने हो। Having said that, at the same time of course we don't want कि मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का किसी किस्म का कोई रोल हो पॉलिटिक्स में। It is not their domain, politics से उनको दूर रहना चाहिए। जब भी मिलिट्री पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व होती है तो ये सिचुएशन होती है जो हमारे पास है। uh, जी अच्छी बात है, जो सिल्वर लाइनिंग जिसको मैं कहूँगा और आपकी बात पे दोबारा आऊँगा कि what the future holds, वो ये है कि यहाँ पे इंडिपेंडेंस नज़र आती है। जो एक ज़माने में होता था कि एक वन फॉर्म हो जाता था, वन पेज हो जाता था जहाँ everything was saying the same thing, वो अब नहीं है। जुडिशरी में इतना दम है जो अनफॉर्चुनेटली साउथ एशिया में कहीं नहीं नज़र आता, वो गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ खड़ी हो जाती है जहाँ उनको समझ आती है गलत बात है। वो डिक्टेटरशिप या ऑटोक्रेटिक डेमोक्रेसी या वो सिचुएशन उस तरह से नहीं है जो एस्टैब्लिशमेंट या गवर्नमेंट करना चाहे और उनको कोई रोकने वाला ना हो। जो हम देखते हैं साउथ एशिया में, बांग्लादेश में, हिंदुस्तान में, अनफॉर्चुनेटली ये सिचुएशन है। यहाँ जुडिशरी उस तरह से काफ़ी इंडिपेंडेंट है। खान साहब ने ऑलरेडी कहा कि उनके मुताबिक judiciary is the only saving grace for him. I think this goes to credit के पाकिस्तान में इस वक्त रेजिस्टेंस है because democracy evolving है। uh, हम एक स्ट्रगलिंग डेमोक्रेसी, हम करीब भी नहीं है जो शायद uh, बाकी साउथ एशिया में डेमोक्रेसीज है अनफॉर्चुनेटली। मगर I think ये that's a good sign कि एटलीस्ट इस क्लैश से एटलीस्ट एक सिस्टम बाहर आएगा। हम I think nineties को पीछे छोड़ के चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी जब साइन हुआ था, I think हम प्रोग्रेस कर गए थे। असेंबलीज अपना टेन्योर पूरा कर रही थी, इलेक्शन टाइम पे हो रहे थे। अनफॉर्चुनेटली हाइब्रिड मॉडल जब दोबारा खेलने की कोशिश की गई, we were pushed back into the nineteen nineties. So जो पॉलिटिकल मैच्योरिटी स्टार्टेड शोइंग वो अब अनफॉर्चुनेटली चली गई है।
ठीक है,
सो I think ये
पॉलिटिकल मैच्योरिटी चली गई है। मैं रुकते हैं तैमूर बांदे जी, मैं आपके पास फिर आऊंगा, बहुत वक्त है हमारे पास।
Zee News.